वल्कम चिल्डरन तो तुम्हारे लिए लेके आ गया हूँ क्लास 10 का जो साइन्स का पेपर है क्या पेपर रहेगा कैसे क्वेश्चन्स तुम्हारे आने वाले हैं इस वीडियो को एक सेकिंड के लिए भी मिस मत करना पूरा पेपर तुम्हें बताने वाला हूँ 100% मार्क्स आ मेरे भाई आपने वीडियो को लाइक कर दिया है आपके एक लाइक से हमारा मोटिवेशन बढ़ता है और अभी तक अगर चैनल को चिल्डरन सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर दो आपके एक सब्सक्राइब से हमारा बहुत मोटिवेशन बढ़ता तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजेगा चिल्रन आई होप आपने वीडियो को लाइक कर दिया है और चैनल को सब्सक्राइब कर दिया है जल्दी से बता रहा हूं सबसे पहले देखो तुम्हारा जो पेपर होगा वो 80 माक्स का होगा तीन घंटे का तुमको टाइम मिलेगा औ और पूरे क्वेश्चन पेपर में 39 क्वेश्चन आएंगे पांच सेक्शन में यानि सेक्शन ए बी सी डी और ए ठीक है सारे क्वेश्चन कंपल्सरी होंगे और हां जो चचा लोग यूट्यूब पर ग्यान दे रहे थे ना कि पिटा एम सी क्यू नहीं आएंगे अबजेक् टाइप क्वेश्चन पर मेश्चन क्या इंगे मिलान तो वहां पर देख लेना और चचचा लोगों का घ्न मत मानना कैंगे ट्वेंटी और और प्यांगे यूट्टी गीशीन वेस्पक्र एंग चिन का डुदो नम्बर का होगा हर एक सॉत क्वेश्चन होंगे स्योटव क् questions भी आएंगे 55 नंबर के ठीक है और जो section E है वो consist करता है three source based questions अब आप यहाँ पे पहले ही questions में देख रहे होगे या यह source based case based unit based यह किस तरह के questions है तो children आप आगे बढ़ूँ आपको एक ऐसा app provide करा रहा हूँ ठीक है उस app को उसका जो link है मैंने description में डाल दिया है और वो app बिल्कुल free of cost है बिल्कुल free उसका कोई पैसा नहीं है तो अभी download कर लेना इस video को देखने के बाद ही और आपको किस तरह के questions आ रहे है किस तरह का sample paper आ रहा है किस तरह के competency based questions रहेंगे किस तरह के mcq questions रहेंगे जो भी आपके doubts है वो clear कर पाऊगे तो मैंने link description में भी दे दिया है और pin भी कर दिया है अब देख लेते है questions तो देख रहो questions का तरीका इस बार थोड़ा सा आपको hard लग सकता है cbsc का यह सब questions है पहले 20 उसने mcq questions डाले हैं यह सब questions आपके इस तरह से रहने वाले हैं अब जब हम आगे बढ़ रहे हैं आगे बढ़ रहा हूं 17, 18, 19, 20 अब यह देखो 20 mcq questions के बाद section भी चालू हो गया भी चालू हो गया अब इस तरह के यह वाले questions आगए आपके ठीक है very short question आगए और हर एक question कितने कितने marks का है दो दो नंबर का है patient whose gallbladder are removed are recommended to eat less oil food why ठीक है तो इस तरह से यह questions आपके यहां पे यह सब यहां पे दिया हुआ है अब इसके बाद आपका start हो जाता है section c यह रहा आपका section c और section c में जितने भी questions है short questions वह तीन तीन नंबर के हैं देख रहे हो 33 marks के है short questions के बाद children आपके start हो जाएंगे long questions 55 marks के यह आपके आगे long questions और इसके बाद आपका start होता है section e यह क्या है यह based data based questions है children इस बाद नए तरह के competency based data based questions जो add किये हैं CVC ने तो उसके लिए आपको यह app download करना पड़ेगा जो मैंने अभी आपको app बताया ना इस app का जो link है वो मैं description में भी डाल रहा हूँ और pin भी कर रहा हूँ तो आज ही इस app को download कर लीजे और enjoy कीजे ठीक है please children video को like कर देना channel को subscribe कर देना झाल मीं